आइए आपको हम अंदर दिखाते हैं। थोड़ा अंदर अंधेरा ज़रूर है लेकिन हम आपको दिखाने की कोशिश करेंगे। यह साधना कक्ष यहाँ से सीढ़ियों से उतर के नीचे हम लोग चलते हैं। जो साधना कक्ष है यहाँ का हम आपको दिखाते हैं। यहाँ पे कबीर दास जी की एक मानुष जन्म दुर्लभ मिले न बारंबार, तरुवर से पत्ता टूट गिरे बहुर न लागे डारी। दोस्तों, आज हम लोग ऐतिहासिक खोज की कड़ी में एक ऐसी जगह आए हुए हैं जो इतिहास में एक महत्वपूर्ण जगह रखता है। अगर भक्ति काल आंदोलन की बात करें, साहित्य के क्षेत्र में अगर हम भक्ति काल को समझना चाहते हैं, एक फक्कड़ कवि के बारे में जानना चाहते हैं जिसने धर्म को, जो धर्म के अंदर अंधविश्वास था उस पर बुरी तरीके से चोट किया अपनी कविता के माध्यम से, तो इसमें अग्रणी नाम जो आता है वो है संत कबीर। तो दोस्तों, आज हम लोग संतकबीर नगर के निर्माण स्थल मगहर पे आए हुए हैं। मैं हूं धर्मेंद्र पांडे और आप देख रहे हैं Gaon Gatha. ऐसी वाणी बोलिए मन का आपा खोए, औरन को शीतल करे आपहु शीतल होए। दोस्तों, आप हमारे पीछे एक बोर्ड देख पा रहे होंगे, वहाँ पे एक कोट लिखा हुआ है, एक दोहा लिखा हुआ है। और आज हम लोग जो महान संत थे कबीर दास जी, उनकी निर्माण स्थली पे आ चुके हैं। एक ऐतिहासिक खोज के संदर्भ में हम लोग यहाँ पे आए हुए हैं। काफ़ी कुछ चीज़ें यहाँ के बारे में हम लोग आपको बताएंगे, अपने चैनल के माध्यम से आपको हम दिखाएंगे। तो सबसे पहले आपको मैं यहाँ पे दिखाना चाहूँगा कि पर्यटन मंत्रालय भारत सरकार द्वारा यह जगह जो है पूरी तरीके से संरक्षित है और इसके लिए काफ़ी कुछ यहाँ पे किया गया है। इसके संरक्षण में काफ़ी कुछ चीज़ें यहाँ पे की गई हैं। तो इससे पहले हम लोग और भी कुछ चीज़ें जानेंगे। तो आइए आपको हम ले चलते हैं इस परिसर के अंदर, जहाँ पे एक मकबरा स्थित है और एक एक गुंबद आप देख पा रहे होंगे और और एक आपको मंदिर हम दिखाएंगे। दोस्तों, आपको हम इस कड़ी में बताते चलें कि कबीर दास जी का जन्म जो था वो तेरह सौ अंठानवे ईस्वी में हुआ था। ये काशी में पैदा हुए थे और ऐसा माना जाता है, कथाओं में ऐसा वर्णित है कि नीरू और नीमा नामक जुलाहे दंपत्ति ने इनका पालन पोषण किया था। और बचपन से ही प्रखर बुद्धि थी इनकी और ये काफ़ी मेधावी थे अपने बचपन के ही दिनों से। धीरे धीरे कालांतर में जब ये बड़े हुए तो इनकी बुद्धि और भी प्रखर होती गई। आ, जो कवि कविकुल की परंपरा है, इसमें इन्होंने एक नई दिशा, एक नई धार दे दी। इन्होंने पाखंड के ऊपर पूरी तरीके से चोट किया। जितने भी आ, काशी के अंदर जितने भी पाखंडी पंडित थे आ, उनको इन्होंने अपने आ, टारगेट पर रखा और किस तरीके से आ, इनको इस वजह से इनको वहाँ पे प्रताड़ित भी किया जाने लगा। वहाँ के पाखंडी पंडों ने काफ़ी प्रताड़ित किया इनको। कालांतर में आपको हम ये भी बताते चलें कि एक ऐसी प्रथा वहाँ पे विकसित हो गई, वहाँ के पाखंडी पंडों ने ऐसा कुछ कहा कि काशी के अंदर अगर आप मरते हैं तो सीधे स्वर्ग को जाते हैं और मगहर के अंदर अगर आपकी मृत्यु होती है तो आप नरक में जाएंगे और आपको जो जो नई योनि मिलेगी वो गधे की मिलेगी। ऐसा कथाओं में वर्णित है। इस भ्रांति को, इस कुत्सित विचारधारा को तोड़ने के लिए कबीर दास जी वहाँ से, काशी से एक सौ बीस वर्ष की अवस्था में पैदल चल पड़े और वहाँ से लगभग तीन दिन में वो पूरी यात्रा तय करके यहाँ पे मगहर में आ गए। और उन्होंने इस मिथ को, इस मिथ्या को तोड़ने के लिए जो कुछ भी हो सका, जो यहाँ पे उन्होंने बैठ के अपने दोहों की रचना की, जो बीजक उन्होंने लिखा, जो भी चीज़ें सवाइयाँ दोहे उन्होंने लिखे, काफ़ी कुछ इतिहास के पन्ने में वर्णित है। एक संग्रह है, अच्छा खासा संग्रह है। कवि कुल की ये परंपरा जो है, आज अगर हम बात करें, कबीर बहुत ही प्रासंगिक हैं, लेकिन कबीर इतने प्रासंगिक होते हुए भी आज के समय में उतने ही उपेक्षित यहाँ पे दिखाई पड़ते हैं। कारण क्या मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आ, आप आसपास के ज़िलों में अगर विकास की स्थिति देखते हैं तो वो ज़िले धार्मिक स्थलों के नाम पे ज़्यादा विकसित आपको मिलेंगे, लेकिन यहीं बगल में मगहर जो है, आप इधर अयोध्या देखते हैं एक ज़िला और बगल में आप गोरखपुर देखते हैं, लेकिन बीच में ये जो मगहर है, मगहर इतना ज़्यादा उपेक्षित क्यों है, जबकि आज भी कबीर जो हैं वो शोध के विषय हैं। लिटरेचर में आप इनको शोध में पाते हैं और इनका साहित्य एक एक अथा एक एक बहुत ही गहराई लिए हुए साहित्य है जो जिसमें एक अल्हड़पन, एक फकड़पन आपको दिखता हुआ है। तो बाद में आपको मैं ये भी बताता चलूँ कि जब वो यहाँ पे आते हैं तो बनारस के जो एक राजा थे वीर सिंह जी, उनकी इच्छा थी कि कबीर दास जी जो मगहर ना जाएं, जबकि यहाँ पे आपके मगहर में जो बिजली खान थे, जो यहाँ के रियासत के मालिक थे, उनका ये मानना था कि कबीर यहीं के होके रह जाएं। मतलब अगर हम बात करें तो सभी धर्मों में कबीर को मानने वाले थे और ये कह लें कि कबीर पंथी एक अलग से मतलब संप्रदाय ही चल पड़ा था, इनको मानने वाले इनके अनुयायी थे जो कबीर पंथी के नाम से जाने जाते हैं। कालांतर में ये होता है कि <clears throat> जब वो वहाँ से मगहर, काशी से मगहर के लिए आते हैं तो उनकी यहाँ पे थके हुए होते हैं, उनको नहाने की इच्छा होती है। तो यहाँ पे जो शासक थे बिजली खां, उन्होंने कह, उन्होंने कहा कि आपको हम इत्र वाले सुगंधित पानी से नहलाएंगे, आपके लिए सारा जल, सारे जल की व्यवस्था हम करते हैं। लेकिन उनका कहना था कि नहीं, हम जो है नदी में स्नान करेंगे। और चूंकि बगल में नामी नदी नदी का जो है तट है, उस समय आमी नदी जो है सूखी हुई थी। कथाओं में ऐसा वर्णित है कि कबीर दास जी के एक आह्वान पे जो नदी सूखी हुई थी वो अचानक से कल कल करती हुई बह पड़ी और उन्होंने उसी में स्नान किया। यह भी एक मान्यता है। बाद में अगर हम इनके मृत्यु की बात करें तो पंद्रह सौ अट्ठारह ईस्वी में इनकी मृत्यु होती है 120 वर्ष की अवस्था में और अपनी मृत्यु से ठीक पहले इन्होंने एक संदेश दिया। वो संदेश ऐसा था कि इनके हिंदू मुस्लिम वर्ग में एक मतभेद की स्थिति पैदा हो रही थी कि अगर मान लीजिए इनका निर्माण होता है तो इनका मृत शरीर, इनकी जो पवित्र देह थी वो कहाँ जाएगी, क्या वो काशी ले जाई जाएगी या फिर वो यहाँ पे मुस्लिम रीति रिवाज के अनुसार वो दफनाई जाएगी। इस पे इन्होंने एक संदेश दिया कि आ, मेरी जो आ, देह रहेगी उसको आप लोग जो है आ, पाएंगे ही नहीं। कुछ ऐसा चमत्कार होगा, कुछ ऐसा होगा कि आप लोग उस देह को देख नहीं पाएंगे, वो गायब हो जाएगी। और हुआ भी यही। बाद में जब इनकी मृत्यु होती है तो एक कथाओं में ऐसा वर्णित है कि एक आकाशवाणी होती है कि पर्दा उठा नहीं है मुर्दा, और लोगों ने जब वहाँ से पर्दा हटाया तो वास्तव में वहाँ पे कुछ फूल बिखरे पड़े थे और जो हिंदू और मुस्लिम वर्ग के लोग थे वो आपस में गले लग के फूट फूट कर रोने लगे, जो अपने इस इतने अच्छे आ, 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 संत को खो दिया इन्होंने। और उसका आ, जो फूल मिला था उसको आधे आधे हिस्से में बांट लिया गया, जिस पे एक मंदिर का निर्माण होता है जिसकी समाधि स्थली आपको हम दिखा रहे हैं अपने कैमरे में। और ठीक बगल में ही एक मस्जिद का भी निर्माण हुआ, वहाँ पे एक मकबरा है, उसको भी हम आपको आगे दिखाएंगे। तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ। आ, दोस्तों आ, आप हमारे ठीक पीछे एक मज़ार देख पा रहे होंगे जो कबीर दास जी की मज़ार है। और हमारे बगल में जो जिनके संरक्षण में ये मज़ार है, आप हैं खादिम हुसैन जी। आइए हम खादिम हुसैन जी से ही जानते हैं यहाँ के महात्मा के बारे में और ढेर सारी चीज़ें कबीर दास जी के बारे में जानेंगे। तो आपका सर बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल पे।
धन्यवाद।
तो हमारे दर्शकों को कुछ बताइए कि मतलब कबीर दास जी का यहाँ पे कैसे आना हुआ और यहाँ पे मगहर की कुछ घटनाएं जो बताइए जो इतिहास के पन्ने में अभी अनछुई हैं।
कबीर साहब बनारस में रहते थे और ये सूफी संत थे।
जी। जी।
यहाँ पे अकाल पड़ा कईयों साल तक, तो तराई तराई मच गई।
हम्म हम्म।
तो किसी ने बताया कि कबीर नाम के सूफी संत हैं, अगर मगहर में आते हैं या वहाँ से दुआ आशीर्वाद देते हैं तो यहाँ बारिश होगी।
अच्छा। हम्म हम्म।
तो यहाँ से नवाब अली बिजली से आ गए, जिनकी मज़ार शरीफ बगल में बनी हुई है, वो गए और मगहर में लाए।
अच्छा। जी जी।
अंतिम दो वर्ष अपने ही मकान में रखे, वो हमारे पूर्वज थे।
हम्म हम्म।
और उसके बाद बारिश हुई। बारिश होने के बाद कबीर साहब ने कहा कि यहाँ पे बच्चों की आवाज़ नहीं सुनाई दे रही, बड़ा सुना सुना सा मोहल्ला लग रहा है।
अच्छा।
तो लोगों ने बताया कि इस मोहल्ले में बच्चे पैदा ज़रूर होते हैं लेकिन वो जीवित नहीं बचते, क्या प्रकोप है प्रकृति का।
हम्म हम्म हम्म।
तो कबीर साहब ने उसके लिए दुआ किया और आज वो मोहल्ला करम कबीर के नाम से आज भी मशहूर है।
हम्म।
वार्ड नंबर पाँच बना हुआ है वो मोहल्ला नगर पंचायत का।
जी जी। आ, कितना कुछ जैसे आप अभी देख रहे हैं कि पर्यटन विभाग के संरक्षण में ये जगह है, तो क्या कुछ शुरू से क्या कुछ बदलाव हुए या फिर क्या कुछ बदलाव होने चाहिए? जैसे आसपास के ज़िलों में हम देखते हैं कि धार्मिक स्थलों में काफ़ी कुछ चीज़ें नए निर्माण हुए हैं, काफ़ी कुछ बढ़िया लगता है, लेकिन ये क्या ये जगह अभी भी उपेक्षित है?
उपेक्षित थी लेकिन अब तो नहीं रह गई, अब नहीं कहा जा सकता क्योंकि अब यहाँ विकास का कार्य चालू हो गया है।
जी। जी।
बीस प्रोजेक्ट पे काम होना है जो आगे बोर्ड लगा हुआ है और कुछ काम हो भी रहा है।
हम्म हम्म। हम्म।
यहाँ पे कबीर अकादमी बननी थी, कबीर लगभग बन के नब्बे परसेंट तैयार हो चुकी है और इसी तरह से विकास का काम यहाँ चल रहा है और आगे भविष्य में चलता ही रहेगा।
जी। जी। कबीर एकेडमी की आपने बात बताई, तो कबीर एकेडमी में किस तरह की पढ़ाई होगी? क्या कबीर दास जी से रिलेटेड शोध वगैरह यहाँ पे होंगे?
जी जी, कब कबीर साहब से संबंधित शोध किए जाएंगे, देश विदेश से लोग छात्र आएंगे, उनके रहने खाने की व्यवस्थाएं होगी, इस तरह से काम चलेगा।
जी। जी। अ, हमारे चैनल के माध्यम से गवर्नमेंट से कोई अपील करना चाहेंगे इस स्थल के संरक्षण के बारे में?
गवर्नमेंट का पूरा इस पर भी ध्यान रखना इस समय है और पुरातत्व भी यहाँ है, पर्यटन विभाग भी है, इसलिए यहाँ हमें कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है, सभी लोग पहले से ही यहाँ विभाग देख रहा है।
जी। हम्म हम्म। अच्छा, तो आ, दोस्तों आपने देखा, आप थे खादिम जी जो यहाँ जिनके संरक्षण में ये कबीरदास जी का पवित्र मकबरा स्थित है और इसकी देखभाल आप ही करते हैं यहाँ पे। इनकी पीढ़ियाँ भी पहले करती आई हैं और हम उम्मीद करते हैं कि आ, आप इसी तरह से यहाँ पे सेवा देते रहेंगे। और आ, जी जी जी, तो आप यहाँ पे पुश्तैनी सेवा देते आए हैं और हम लोग काफ़ी कुछ चीज़ें अभी यहाँ पे इस कैंपस में दिखाएंगे आपको।
बिल्कुल बिल्कुल, मैं पुश्तैनी सेवक हूँ यहाँ का मुतवल्ली।
तब तक के लिए हमारे साथ बने रहिए आप। दोस्तों आप हमारे ठीक पीछे देख पा रहे होंगे एक कबीर गुफा द्वार यहाँ पे लिखा हुआ है। ये गुफा या ये कक्ष कबीर दास जी इसका उपयोग जो है वो अपनी साधना के लिए, अपने आ, अपने मौन, जो मौन धारण वो करते थे, ठीक है, शांत चित्त से वो जो सोचा करते थे, उसके लिए इसका इस्तेमाल वो करते थे। आइए आपको हम अंदर दिखाते हैं। थोड़ा अंदर अंधेरा ज़रूर है लेकिन हम आपको दिखाने की कोशिश करेंगे। यह साधना कक्ष यहाँ से सीढ़ियों से उतर के नीचे हम लोग चलते हैं। जो साधना कक्ष है यहाँ का, हम आपको दिखाते हैं। यहाँ पे कबीर दास जी की एक प्रतिमा स्थापित है। यहीं पे बैठ के वो साधना किया करते थे। आज हम आपको ये दुर्लभ जगह दिखाते हैं अपने चैनल के माध्यम से। गुफा से बाहर निकलेंगे। ये सीढ़ियाँ बनी हुई हैं, एक तरफ से अंदर उतरने के लिए सीढ़ी थी और दूसरी तरफ से बाहर निकलने के लिए सीढ़ी है। आ, इसी आ, कैंपस में, इसी प्रांगण में आप देख पा रहे होंगे एक सती माता का मंदिर भी है, आ, जिनके बारे में कथाओं में वर्णित है कि ये यहाँ पे सती हो गई थी। बहुत विस्तृत जानकारी हमको यहाँ के बारे में नहीं मिल पाई है, लेकिन वो मंदिर आपको हम अपने कैमरे में दिखा रहे हैं।